असलाम लेकुम आई यूट्यूब फैमली कैसे हैं आप सब अल्ला का शुक्र जी हम तो बिल्कुल ठीक हैं और दौा है मेरी कि आप लोग भी जहां रहे हैं खुश रहें अपनी फैमली के साथ खुश्वाबाद रहें तो जी बस आज मैंने ले लिये थे मटर और यहां मैंने कुछ टमाटर लियें जिने अभी मैं अच्छे से दो के फ्रिज में रख दूंगी और बस मुझे आज समझ नहीं आ रही थी तो मैंने का चले मटर ही लेके जो है इसकी दो रैस्पियां बना लेते हैं क्यूंकि एक में तो मुझे बनाने थे चावल मटर में और दूसरा मैं जो है वो घर से लेके जाते हैं तो इसलिए मुझे कोई न कोई सालंग जरूर बनाना होता है उनके लिए और रैस तो लेके जाते नहीं फिर इस तरीके से तो यहां बस अभी मैं इस वाले पैन में जो है वो रैस बना लूंगी और मैंने आ प्यास डाल दिया और बीच में और कुछ काली मेर्चन तेज पहां डाल दिया है अब मैं साथ साथ ही दोनों मतलब जो है वो काम करती रहूंगी आप लोगों को दिखाती रहूंगी प्यास प्यओंगी आप लोगों के वो वो काम करती रहूंगी आपके वोगों के वोगों कि नोड़े है वोगों काली में इसे बना दितता प्यास में वो प्यास तो ची यहां भी मैंने ये प्लाव के लिए जो है मटर डाल दिये दर और बस ची रमजान भी बहुत ही करीब आच चुके हैं माशालला से रमजान आने में भी कुछ ही दिन रहे गएं तो यही दौाए है कि आने वाला महीना और इसके बाद आने वाले तमाम साल जो हैं वो सब के लिए ज्यादा ज्यादा नेकियों खुशियों भरें और रहमतों भरें और अल्ला पाक सब की परिशानियां दूर बस जो जो परिशान है अल्ला पाक सब की परिशानियां दूर करें और काफी महंगाई हो गई है जिसके बाद जो है वो सब बहुत जादा परिशान है तो यहां भी मैं साथ ही रायता भी बना लूँगी यह कोई स्पेशल इंतिजाम नी था बस यह खीरे और यह टमाटर व हमारा बिल्कुल सिंपर सा यह पलाऊ, जाद हम अपना डिनर कर लेंगे और ये देखे हमारा सालन और बस सुबह में मैं अपने हस्बेंट को जो है बुलाजबान के देती हूं तो यही थे मेरी आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा अपना बहुत ख्याल रखेगा द्वामे याद रखेगा थेंकिसो माच अल्ला हाफेज